क्या आपको भी मेरी तरह natural dye बनाकर अपने बालों में लगाना पसंद है? तो ये वीडियो आप सभी के बहुत ज़्यादा काम आने वाली है, क्योंकि इस डाई में कोई भी केमिकल मिलावट नहीं है, ये एकदम नेचुरल है। सबसे अच्छी क्वालिटी इस डाई की ये है कि आप बहुत ही आसान तरीके से इसे अपने घर पर बनाकर अपने बालों में जब इसे लगाओगे तो आप देखोगे आपके बालों में बहुत ही अच्छा कलर आएगा। जो आपके सफ़ेद बाल हैं वो धीरे धीरे कवर होने लगेंगे, आपके बालों में बहुत ही अच्छा रंग चढ़ेगा और आपका जो मतलब बाल बहुत ज़्यादा रूखे सूखे रहते हैं, आपके बालों में बिल्कुल भी शाइन नहीं है, तो आपके बालों में बहुत ही अच्छी चमक आएगी। तो आपको क्या करना है, फटाफट से वीडियो को लाइक कर देना है। तो आपने मेरी वीडियो को लाइक कर दिया। अब मैं आप सभी को बताती हूँ कि आपको ये डाई बनाने के लिए यहाँ पे क्या क्या सामान की ज़रूरत पड़ने वाली है। तो देखिए, ये natural dye बनाने के लिए आपको यहाँ पे ज़रूरत पड़ेगी सबसे पहले coconut oil की, दूसरा आपको लेना है कॉफ़ी पाउडर। दोनों ही चीज़ें आपको किसी भी जर्नल स्टोर पे आसानी से मिल जाएंगी। आपको क्या करना है, सर्दियों में अक्सर आपने देखा होगा जो coconut oil होता है थोड़ा सा जम जाता है, तो आपको क्या करना है, इसे एक चम्मच की सहायता से निकाल के आपको एक कटोरी के अंदर डाल देना है, ठीक है, क्योंकि अभी हम क्या करेंगे, इसे मेल्ट करेंगे और आपको इसमें डाल देना है कॉफ़ी पाउडर। जो आपने coconut oil लिया है ये आप अपने बालों की लेंथ के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हो, दो चम्मच तीन चम्मच अपने हिसाब से ले लीजिए। तो दो चम्मच मैंने लिया था यहाँ पे coconut oil, उसके अंदर मैंने एक पाउच डाला है कॉफ़ी पाउडर का। आप चाहो तो कॉफ़ी पाउडर की क्वांटिटी भी बढ़ा सकते हो और coconut oil की भी क्वांटिटी अपने हिसाब से बढ़ा सकते हो, ठीक है। अब आपको एक बर्तन में लेना है गर्म पानी। गर्म पानी एकदम उबलता हुआ पानी ले लीजिए, उसमें आप इस कटोरी को इस तरीके से रख के और चम्मच की सहायता से इसे इस तरीके से मिलाइए। तो आप देखोगे धीरे धीरे थोड़ी ही देर में ये ऑयल है जो हमने coconut oil लिया है और कॉफ़ी पाउडर है, दोनों ही बहुत ही अच्छे से इसमें मेल्ट हो जाएंगे, मिल जाएंगे। तो आप देखोगे बहुत ही अच्छी डाई बन के तैयार होगी। आपको इसके अंदर एक चीज़ और डालनी है, वो आपको डालना है एलोवेरा जेल। अगर आपके पास में मार्केट का एलोवेरा जेल है तो आप इसके अंदर दो से तीन चम्मच भर के डाल दीजिए या फिर अपने बालों की लेंथ के अकॉर्डिंग डाल सकते हो। अगर आपके पास में घर का मतलब प्लांट है आपके घर में और उसका पल्प लेके उसे मिक्सी जार में डाल के अच्छे से पीस के छान के, ठीक है, मोटा मोटा सा नहीं होना चाहिए, छान के उसकी भी दो से तीन चम्मच भर के जूस की इसके अंदर आप डाल दीजिए। डाल के इसे आप अच्छे से मिला दीजिए तो आप देखोगे जो आपकी डाई है बन के तैयार हो जाएगी। अगर आपके बालों में मेहंदी लगाने से कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, बहुत सारे लोगों को मेहंदी लगाने से प्रॉब्लम होती है और सच बताऊँ ना, अब मुझे भी थोड़ी थोड़ी प्रॉब्लम होने लगी है, क्योंकि मुझे क्या होता है, जब मैं जो हिना मेहंदी आती है ना, अगर उससे ज़्यादा क्वांटिटी में अपने बालों में लगा लेती हूँ तो मेरे सर में दर्द होने लगता है बहुत ज़्यादा, तो इसलिए अब मैं उसे इग्नोर करती हूँ। अगर आपको हिना मेहंदी लगाने से कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती है तो आप इसके अंदर दो से तीन चम्मच भर के हिना मेहंदी की भी डाल सकते हो। डालने के बाद इसे आप अच्छे से मिला दीजिए। तो मैंने हिना मेहंदी इसलिए नहीं डाली क्योंकि मेरे सर में दर्द होने लगता है।
अब हमारी जो डाई बनके तैयार हो गई, अब मैं इसमें डाल देती हूँ एलोवेरा जेल। अब देखिए आपको इसे डायरेक्ट गैस पे नहीं रखना है। आप ऐसा सोचो कि हम इस कटोरी को डायरेक्ट गैस पे मतलब रख के थोड़ा सा गर्म कर लेते हैं, जो हमने coconut oil लिया इसे मेल्ट कर लेते हैं। ऐसा आपको नहीं करना है, नहीं तो ये एकदम चिपचिपा बन जाएगा बहुत ही और बालों में ये ठीक से नहीं लग पाएगा। तो आपको गर्म पानी के अंदर इसको डाल देना है। तो देखिए यहाँ पे डाई बन के तैयार हो गई है। अब आप इसे हटा लीजिए, थोड़ा सा इसे नॉर्मल टेम्परेचर पे आने दीजिए। जब ये थोड़ा सा ठीक हो जाए तो देखिए यहाँ पे डाई बन के तैयार हो गई है। अब आपको अपने बालों में इस डाई को लगाना है। आप इसे अपनी जड़ों में लगा लीजिए, कोई प्रॉब्लम आपको नहीं होगी। जड़, सबसे पहले तो आपको जड़ों में एक मोटी सी परत इसकी लगा लेनी है, क्योंकि जो हमारे बाल होते हैं जड़ से ही निकलते हैं और जड़ से ही ज़्यादा दिखाई देते हैं। तो जब आपकी जड़ अच्छे से कवर हो जाएंगी ना, सफ़ेद बाल आपके धीरे धीरे कवर होने लगेंगे। अब आपको किस तरीके से लगाना है मैं आपको बता देती हूँ। जैसे कि आप आ, किसी ऑयल से अपने सर में massage करते हो ना, उसी तरीके से आप इसे थोड़ी थोड़ी लीजिए और अपने सर में अच्छे से massage कीजिए। सबसे पहले जड़ों में खूब massage कीजिए, अच्छे से कवर कीजिए, एक भी सफ़ेद बाल आपका बचना नहीं चाहिए। उसके बाद लेंथ में जितने भी आपके बाल हैं, जो आपकी डाई है उसमें लगा लीजिए, ठीक है ना। लगाने के बाद आपको इसे कम से कम तीन घंटे के लिए अपने बालों में लगाकर छोड़ देना है। अगर आपको नाइट में इसे लगाने से कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती है तो पूरी रात इसे लगा लगा मतलब जब आप सोने के लिए जाते हो उससे पहले आप इसे अपने बालों में लगाइए, massage करके छोड़ दीजिए। और जो हम जिसमें सब्जियां लेके आते हैं वो पॉलीथीन होती है, उससे आप अच्छे से कवर कर लीजिए और आप सो जाइए। अगर आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होती है तो पूरी रात के लिए भी आप इसे लगाकर छोड़ सकते हो। और इतना टाइम नहीं है या फिर आपको नींद नहीं आएगी ठीक से, तो आप इसे दिन में जब लगाते हो तो आपको कम से कम तीन घंटे का टाइम इसे ज़रूर देना है, जिससे जो आपका कलर है अच्छे से आपके बालों में चढ़ जाए, ठीक है। आपके बालों में जो कलर आएगा ना, dark brown कलर आएगा, बहुत ही अच्छा कलर आएगा और इतना अच्छा कलर आएगा कि आप खुश हो जाओगे। जो आपके बालों में चमक आएगी ना, उनको देखकर भी आप बहुत ज़्यादा खुश हो जाओगे कि मेरे बाल पहले बहुत ज़्यादा रूखे सूखे थे। अब यहाँ पर आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, आपके बालों में तेल नहीं लगा होना चाहिए। अगर आपने पहले से अपने बालों में कोई भी कैसा भी तेल लगा के रखा हुआ है ना, तो आपको शैम्पू करना होगा। शैम्पू करके अपने बालों को अच्छे से आपको ड्राई करना होगा। उसके बाद इस डाई को आपको अपने बालों में अप्लाई करना होगा। अब बात यहाँ पे ये आती है कि अच्छा कलर पाने के लिए, गहरा रंग पाने के लिए और अपने सफ़ेद बालों को जल्दी कवर करने के लिए हमको ये डाई कितनी बार लगानी चाहिए। आपको इस डाई को हफ्ते में तीन दिन ज़रूर लगाना है। जब आप इस डाई को हफ्ते में तीन दिन लगाओगे और एक महीने लगा लोगे तो आप देखोगे आपके बाल कम से कम नहीं तो एटी परसेंट कवर हो चुके होंगे। बहुत ही गहरा रंग चढ़ेगा, बहुत ही अच्छा रंग चढ़ेगा।
आपको इसे रूटीन में लेके आना है कि हर हफ्ते तीन बार आपको इसे ज़रूर लगाना है, जिस तरीके से मैं लगाती हूँ। आप सब मुझसे पूछते भी रहते हो कि दीदी आप अपने बालों में कौन सा कलर लगाते हो जो आपके बाल इतने ज़्यादा सिल्की हैं, शाइनी हैं, सॉफ्ट हैं और इतना अच्छा रंग आपके बालों में रहता है। तो देखिए यही सब चीज़ें होती हैं जो नेचुरल चीज़ें होती हैं, इनको ही मैं अपने बालों में, अपने चेहरे पे लगाती हूँ, बालों पे लगाती हूँ, इन्हीं से मैं अपनी बॉडी की केयर करती हूँ। इनके जो रिजल्ट्स होते हैं मेरे लिए बहुत ही अच्छे होते हैं और सबसे अच्छी क्वालिटी मुझे इनकी ये लगती है कि इनमें कोई भी केमिकल मिलावट नहीं होती है। इनका जो असर होता है आपको थोड़ा सा लेट मिलेगा, धीरे-धीरे मिलता है मतलब, लेकिन इनका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है ना। आप ऐसा चाहती हो कि मार्क जो मतलब, जो मार्केट के प्रोडक्ट्स होते हैं उनमें क्या होता है, जो मार्केट के प्रोडक्ट होते हैं उनमें ये होता है कि आपको तुरंत वो, अगर आप चेहरे पे लगाओगे तो तुरंत आपको निखार भी देंगे, अगर बालों पे लगाओगे तुरंत आपके बालों को काला भी कर देंगे, लेकिन बाद में उनके बहुत ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट हो जाते हैं, उनकी आपको आदत लग जाएगी, ठीक है। तो आप जितना हो सके नेचुरल चीज़ों से केयर करोगे ना तो उनका रिजल्ट आपको लेट ज़रूर मिलेगा, बट आपको उनका रिजल्ट इतना अच्छा मिलेगा कि आप खुश हो जाओगे और मार्केट की डाई लगाना हमेशा के लिए छोड़ दोगे। लेकिन आपको इसे हफ्ते में तीन दिन लगाना होगा। इस डाई को लगा के मैंने छोटा सॉरी मैंने छोड़ा है कम से कम दो से तीन घंटे के लिए, ठीक है, छोड़ दिया। अब देखिए यहाँ पे मैंने कर लिया है अपना शैम्पू। शैम्पू आप कोई भी कर लीजिए, जो भी आप करना पसंद करते हो। आपको बाल धोने के लिए ना तो तेज़ गर्म पानी लेना है, ना ही आपको हल्का ठंडा पानी, ठंडा पानी तो आपको लेना ही नहीं है, आपको हल्का गुनगुना पानी लेना है। अगर एक बार में आपके बालों से चिपचिपाहट नहीं निकल पाती है तो आप दो बार भी शैम्पू अपने बालों में लगा सकते हो और अपने बालों को अच्छे से साफ़ कर लीजिए, धो लीजिए, ठीक है। धो लिए मैंने अपने बालों को अच्छे से और आप देखिए कितना अच्छा dark brown आपको कलर मेरे बालों में नज़र आ रहा होगा। तो मैं इसे हफ्ते में तीन दिन ज़रूर लगाती हूँ। बहुत ही अच्छा मेरे बालों में कलर बना हुआ है, बिल्कुल भी जो सफ़ेद बाल होते हैं वो दिखाई नहीं देते। आप इसे ज़रूर ट्राई करना, आपको इसके जो रिजल्ट्स हैं काफ़ी ज़्यादा अच्छे मिलेंगे। तो वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक ज़रूर करके जाना। अब आपसे मुलाकात होगी कल, यानी कि नई वीडियो के साथ, नए ब्लॉग के साथ, ठीक है। और मेरी वीडियो आने वाली है जिसमें मैं आपको बताऊंगी कि अगर आपको किसी शादी पार्टी में जा, जाना है तो तुरंत निखार आपके चेहरे पे कैसे आएगा। तो मेरी वीडियो ज़रूर देखना।